कुछ दिनों पहले में उपास का क्लास आई थी तो मुझे आपको बहुत सारे लोगों की कमेंट्स आ रहे थे कि ऐसा कोई आठा पताईए ऐसी चीज बनाईए जिससे रोटी पराठा पूरी बहुत एजिली हो जाए वरत में खाने के लिए या उपवास में खाने के लिए इसके लिए मैं ले रही हूँ आदा किलो बगर बगर बुलिए समाके चावल बुलिए वह हमको लेना है और इसको हम हलका रोस्ट करेंगे आपको मीडियम गैस पे इसको रोस्ट करना है यह जैसे-जैसे रोस्ट होगी अपना कलर चेंज करेंगी आपको यह बहुत जादा अब अच्छे से इसका बड़ के लिए बहुत अच्छी है। अब अच्छे से इसका कलर चेंज होना अब मैं इसको निकाल लूँगी। और यहां पर हम लोग अड़ करेंगे यहां पाव किलो राजगी राव। आपको यह बजार में इजली मिल जाता है जिसको हम अमरेंथ भी बोलते हैं। अगें टू गुट पर यहल्थ, पर यहां इसको भी भूनेंगे। बस बाहर से लाते हो तो एक बार इसको अच्छे से नजर डाल दीजिए या छान दीजिए। ताकि इसमें जो भी इंप्योरिटी हो वो निकल जाए। इसको भी बहुत हलका बुनना है ज्यादा बुने होगे। तो इसके पॉपकॉर्ण हो जाएंगे। अच्छे से बुन जाएगी। इसको भी मैं निकाल लूँगी। और एक सो ग्राम अब लोगे। अच्छे से कपड़े से पहुचा होगा साबुदाना। मैं इसमें डाल रही हूँ। एक टेबल स्पून जीरा। इसे फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। और डाइजेशन के लिए भी बहुत वूस्पूल है। बरतन में निकाल लेंगे। बॉपास के लिए थालिपीट बनाना है, आपके वरत के लिए चीला बनाना है, डोसा बनाना है, तो यह आपका प्रेमिक्स रेडी है, बहुत ही फटा-फटब आपकी चीज बन जाएगी, और इससे रिलिटेड और कोई मुझे मुझे कमेंट करके बताइए